Hello friends, welcome to back करो एजुकेशन चलने इस लोग के साथ बात करें स्टैंडर्ड एट्थ का चैप्टर नंबर टू tsunami. यहाँ पे मैंने आप लोग को पार्ट वन करा दिया है, ये है आप लोग का पार्ट टू। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट टू में। टेक्स्ट बुक में भी मैंने आप लोग को पूरा पार्ट वन करा दिया है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लीज़ सबसे पहले आप जाके वो देख लीजिए, इसके बाद आपको पार्ट टू अच्छे से समझ में आएगा। ये रहा आपका part two. Now here is a story from Thailand. अब यहाँ पे स्टोरी आती है थाईलैंड की, ठीक है। द स्मिथ फैमिली, एक स्मिथ फैमिली थी from east south east England में से, were celebrating Christmas on the beach resort in the southern Thailand. South east Thailand, east England से वो लोग आए थे क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए, साउथर्न थाईलैंड में वो लोग आए थे, ठीक है। Tilly Smith was ten years old school girl. Tilly Smith जो थी वो एक छोटी सी जो बच्ची थी टिली स्मिथ, वो एक स्कूल गर्ल थी जो दस साल की थी। Her sister was seven years old, और उसकी जो छोटी सी जो बहन थी वो सात साल की थी। Their parents were Penny and Colin Smith, और उनके जो पेरेंट्स थे उनकी मम्मी पापा का नाम पैली, पैनी पैनी स्मिथ था और पापा का नाम कॉलिन स्मिथ था, ठीक है। It was twenty six December two thousand four, ये ट्वेंटी सिक्स दिसंबर टू थाउजेंड फोर की बात है। Deadly tsunami wave were already on their way, और इसी तरह से सुनामी मतलब जो था वो आने वाला था। They had been they had been triggered, triggered का मतलब होता है caused. Describe a sudden violent violent reaction here under sea earthquake caused the tsunami, यानी कि हमको कुछ इस तरह से आभास होना, यानी कि सुनामी जिस तरह से नदी के पास कुछ ऐसा होना जिससे हमको पता चल जाए कि सुनामी आने वाला है, ठीक है। They has they had been triggered by a massive earthquake off southern Sumatra earlier that morning. अब इसमें आप लोग को क्या बोल रहा है कि सुबह सुबह का टाइम था, the water were swelling and kept coming in. Penny Smith remembered, Penny Smith ने देखा the beach was getting smaller and smaller, I didn't know what was happening. Penny Smith ने देखा कि जो समुद्र का जो पानी है, समुद्र का जो किनारा है वो छोटा छोटा होते जा रहा है, उसमें पानी भरता चला जा रहा है। But Tilly Smith sensed that something was wrong, लेकिन टिली स्मिथ उनकी जो बेटी थी वो समझ गई थी कि इसमें कुछ तो रॉन्ग होने वाला है। Her mind kept going back to a geography lesson he had taken in England just two weeks before she flew out to Thailand with her family. इसमें क्या बताया जा रहा है, लेकिन टिली स्मिथ जो थी उसका ऐसा लग रहा था कि कुछ ना तो कुछ रॉन्ग होने वाला है, और उसका जो दिमाग था वो जियोग्राफी के लेसन में जा रहा था जो दो हफ्ते पहले उसके टीचर ने उसको पढ़ाया था, ठीक है।
Tilly saw the sea slowly rise. Tilly ने देखा कि जो समुद्र है वो धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ता आ रहा है। स्टार्ट टू फोम बबल, और वो मतलब बहुत ही फोम, मतलब उसको ऐसा लग रहा है कि बहुत ही ज़्यादा सुनामी आने वाला है। She remembered that she had seen this in class in a video of the tsunami that the hit and Hawaiian island in 1946। Her geography teacher had shown her class in the video. उनके जियोग्राफी के टीचर ने उनको दिखाया था वीडियो में, क्लास में एक वीडियो दिखाया था जिसमें इसी तरह से, अ, जो सुनामी के बारे में उनको बता रहा था। And told them that tsunami can be caused by earthquake, volcanoes and landslides. और उनको ये भी बताया था कि सुनामी जो है वो अर्थक्वेक, वॉल्केनोस या फिर लैंडस्लाइड्स, इन तीन चर-, इन तीन तरीके हैं जिससे हमको पता चल सकता है कि सुनामी आने वाला है, ठीक है। इन तीनों से सुनामी आता है। टिली स्टार्टेड टू स्क्रीम, अब टिली को डर लगने लगा at her family to get off the beach, कि उसने अपने डर के मारे अपने पेरेंट्स को बोल रही थी कि इस किनारे को छोड़ के कहीं और चलो। She talked about an earthquake under the sea, वो समुद्र के अंदर अर्थक्वेक जो हो रहा था उसके बारे में बात करती। She got more and more hysterical, उसको बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा था। When you are hysterical you shout laugh. Hysterical का मतलब होता है कि आपको किसी चीज़ से रिएक्ट करना, जैसे कि या फिर आपको चिल्लाओगे, या फिर आप ज़ोर से हंसोगे, या फिर आप रोओगे, ठीक है। Hysterical said her mother Penny. अब देखो यहाँ पे वो डर रही है, यानी कि वो शाउट रो ही रही होगी, है ना। तो उसकी मम्मी ने पैनी ने उसकी मम्मी पैनी ने बोला I didn't know what a tsunami was, मैं नहीं जानती कि सुनामी क्या होता है। But sensing my daughter so frightened, लेकिन जिस तरह से मेरी बेटी जो डर रही है, I thought something serious must be going, यानी कि कुछ ना तो कुछ सीरियस होने जा रहा है। Tilly's parents took her, uh, and her sister, Tilly के जो पेरेंट्स थे उसको और उसके सिस्टर बहन को, छोटी बहन को लेकर उस बीच से, यानी कि समुद्र के किनारे से कहीं और भाग रहे थे। And swimming pool hotel, uh, swimming pool at the hotel में जा रहे थे। At a number other tourist also left the beach with them, और जो दूसरे जो वहाँ पे जो घूमने आए थे वो भी उनके साथ जा भागने लगे। Then it was as if the entire sea had come out after them. I was screaming run, और मैं भी मतलब बहुत ज़ोर से चिल्ला चिल्ला के सबको बोले थी कि भागो भागो, ठीक है। The family took refuge in the third floor, और उनकी जो फैमिली थी वो तीसरे फ्लोर, होटल के तीसरे फ्लोर पे जाके रुकी। The building withstood the surge of three tsunami waves, और बिल्डिंग से तीन बार सुनामी टकराई। If they had stayed on the beach, अगर वो लोग उस किनारे पर ही रहते तो they would not have been alive, तो अभी तक वो जिंदा नहीं होते। The Smith later met other tourist who had lost entire family, और स्मिथ के फैमिली जो थे वो उनसे भी मिले जो वहाँ पे घूमने आए थे और जिनके फैमिलीज नहीं रहे, मतलब जिनके फैमिलीज उस सुनामी में मर चुके थे। Thanks to Tilly and her geography lesson, सभी लोगों ने टिली को और उनके जियोग्राफी लेसन को thanks कहा। They had been forward for warned.
Tilly went back to her school. जब टिली अपने वापस अपने स्कूल गई इंग्लैंड, तब उसने अपने क्लासमेट्स को अपनी डरावनी कहानी बताई, ठीक है। अब यहाँ पे आपका पार्ट थ्री आता है। पार्ट टू आप लोग का कंप्लीट हुआ, अब पार्ट थ्री। यहाँ पे पार्ट थ्री हम लोग नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। अगर आप लोगों को पसंद इसे लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइएगा आप लोगों को कैसा लगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।